Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे छोटे छोटे शेयर लेकिन बड़ी बड़ी Learnings की। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है, अगर आप किसी टीम में भी काम कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि कोई उसमें छोटा प्लेयर है, छोटा मेरा मतलब है यहाँ पे एक्सपीरियंस वाइज, उम्र वाइज, है ना, कि वो आपको लर्निंग नहीं दे सकता है। ये बस एक्सेप्ट करने की बात होती है। हर किसी के पास अपना एक different set of skill set होता है, डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है, और मैं कहूँगा हर चीज़ की अपनी लर्निंग अलग अलग है। तो वहाँ पे कोई भी छोटा प्लेयर आपकी टीम में बहुत इफेक्टिव हो सकता है, बशर्ते आप उसकी सुनो, उसकी समझो, उससे सीखो। बस इसलिए झुकना पड़ता है समझने सीखने के लिए। हमेशा ये जरूर ध्यान रखना, जहाँ पे Learnings है, Learnings के लिए आपको आगे बढ़ना है तो झुकना पड़ता है, समझना पड़ता है, टाइम स्पेंड करना पड़ता है। इसलिए छोटे छोटे प्लेयर भी काफ़ी इफेक्टिव हो सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। इसलिए हर किसी की जो अपनी, मैं कहूँगा, विचारधारा है, अपनी Learnings है, अपनी स्किल सेट है, उसको जरूर ध्यान दें अगर आप टीम प्लेयर हो तो। इसी तरीके से मार्केट में भी छोटे छोटे शेयर भी आपको बहुत सारी चीज़ें सिखा के जाते हैं, जस्ट आपको समझना है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन जरूर सीखे, जरूर समझे, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको यकीन नहीं होगा लेकिन ये सच्चाई है, और आपको यकीन तब होगा जब आप प्रैक्टिस करने लग जाओगे, समझने सीखने लग जाओगे। जब चीज़ों के अंदर थोड़ा सा टाइम स्पेंड यहाँ पे करने लग जाओगे प्राइस सेक्शन में, तो आप रिलेट कर पाओगे चीज़ों को, तो अपने आप आपको समझ में आएगी। और ये प्रैक्टिस जो आपको करनी है वो ऑलरेडी आपके साथ शेयर है, कैसे वीकेंड वाली एक्सरसाइज, कैसे रेगुलर एक्सरसाइज आप करोगे, स्टॉक फिल्टरिंग कैसे कर सकते हो, बड़े मोमेंटम को कैसे पहचान सकते हो, एम सिक्सटी करेक्शन क्या है और किस तरीके से टू पॉइंट सिस्टम आपको देखने को मिल रहा है। आज इसी के बेसिस पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम Umang Dairies की। Umang Dairies एक छोटा सा शेयर जिसको आज आप देख रहे हो कि ये स्टॉक 353 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन हो गया, लेकिन कुछ टाइम पहले हम जब डेयरी स्टॉक्स को देख रहे थे तो ये स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन खुद इसके प्राइस को देख के आप पता लगा सकते हो कि कितना हो सकता था। इस टाइम पे जब ये शेयर 60-70 रुपए की रेंज में था, जरा सोचिए कितना प्राइस होगा इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन। भाई 200 करोड़ भी नहीं होगा, उससे भी कम होगा, क्योंकि प्राइस आप जरा सोचिए इस लेवल से अगर देखा जाए तो प्राइस कहाँ है, 148% की रैली। इस लेवल से देखा जाए तो प्राइस कहाँ है, 120% की रैली। आपको यार बहुत ही बढ़िया है, मजा आ जाता अगर ये हमें अर्ली स्टेजेस पे देखने को मिल जाता। तो ये स्टॉक को अगर आप देखोगे कैसे वीकली पे बेस बना रहा है, कैसे ये एक यहाँ पे देखिए डाइवर्जेंस का सिचुएशन तो नहीं कहूँगा मैं, एक पॉजिटिव हायर लो का सिचुएशन, और कैसे यहाँ पे मोमेंटम आया। देखिए एम फॉर्मेशन डब्ल्यू फॉर्मेशन की हम बात करते हैं तो वहाँ पे देखते हैं यार कब जो है, चाहे छोटा स्टॉक हो या बड़ा स्टॉक, कब ये लेवल अपना ब्रेक करके ऊपर जाए। तो ये लेवल जो जोन था, ये स्टॉक हमारे रडार में कई बार आया था। इवन ये जंप करने के बाद फिर से इन जोन्स पर रडार में आया था। इवन 2024 से पहले 2023 के एंड में इन लेवल्स पे जब ये हल्का हल्का मूव कर रहा था, हमने बहुत बार इसका जिक्र किया था। और इंपॉर्टेंट लर्निंग क्या थी इसकी, ये वीकली पे 200 SMA के इर्द गिर्द बेस बना रहा था, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और जैसे ही हमें इस लेवल की क्लोजिंग मिलती है तो ऐसे शेयर को आप देखोगे कि मोमेंटम आ चुका है, सब कुछ आ चुका है, तो हमें एक लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी तैयार होते हुए देखने को मिलती है। अब आपको यार इन लेवल्स पे जरा देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले जब हम इसको चर्चा कर रहे थे जुलाई जून 2023 में, तो ये 76 के आसपास का प्राइस था, तो ये उम्मीद थी यार ये रैली करे, यहाँ ऊपर जाए और एक करेक्शन कंसोलिडेशन दे। फिर दोबारा हमने इसकी चर्चा करी थी ये अगस्त के लेवल पे, तब ये इसी जोन में था कंसोलिडेशन में, उम्मीद थी कि यार अब इसने ब्रेकआउट ले लिया है, अब यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन दिखा के ऊपर जाएगा। फिर दोबारा चर्चा करी थी हमने इसकी, जब ये ब्रेकआउट होने के बाद वापस करेक्शन आया था, बहुत अच्छे से इसकी चर्चा करी थी सितंबर 24 2023। अगर आपने ये तीनों वीडियो नहीं देखे तो मैं कहूँगा आपसे तीनों वीडियो देखें। अब सितंबर का टाइम फ्रेम क्या है, देखिए ये करेक्शन चल रही थी सितंबर में, जब ये वापस स्टार्ट हो रहा था देखिए 24 को, तो मतलब प्राइस एक्शन कितना बेहतरीन है। हमारी एक्सपेक्टेशन थी यार यहाँ पे ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन करेक्शन दे दिया, ब्रेकआउट हुआ, फिर यहाँ तक पुल बैक आया और फिर अपॉर्चुनिटी आपके लिए। फिर यहाँ पे देखिए ये लेवल ब्रेकआउट होता है और फिर करेक्शन आता है और फिर आपके पास एक और रैली आती है। तो जब किसी स्टॉक में आप देख सकते हो इतना बड़ा मूव, पेशेंस तो जरूर चाहिए ही चाहिए, लेकिन हर पीक लेवल को देख सकते हो इसने कैसे सेटिस्फाई किया। ये जोन देखिए, यहाँ पे कंसोलिडेशन करेक्शन आपको देखने को मिला, ये लेवल, ये ब्रेकआउट, ये देखिए बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन। छोटे स्टॉक्स में एक जरूर ध्यान देने वाली बात होती है कि यहाँ पे जो पुल बैक्स भी होते हैं वो बहुत ही खतरनाक। अगर मैं यहीं पे देखूँ, देखिए 112 के लेवल तक गया था और उसके बाद कहाँ है, 35% की गिरावट यहाँ पे आई। और अगर यहाँ पे देखोगे ये लेवल जो हाई बनाया कितनी परसेंट की गिरावट आई, देखिए ऑलमोस्ट 20-22% की ये गिरावट थी। ओवरऑल परसेंटेज गेन अगर आप देखो, मैं कहूँगा आपने मान लो इन लेवल पे 72 के लेवल के आसपास यहाँ पे एंट्री ली कहीं पे सितंबर के टाइम पे, तो देखिए कितना गेन आपको मिला 122% का अभी की क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो। और रिस्क जब यहाँ पे एंट्री ले रहे हो, देखिए ये आपका रिस्क इन लेवल्स पे जाएगा, इन लेवल जो भी ये हाई राइज है इसके जस्ट नीचे। क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि जो जहां से एकदम रैली आती है वो लेवल एक इम्बैलेंस का काम करता है जिसको बैलेंस करना पड़ता है। अगर आपने यहाँ पे 64, 65, 70 इस लेवल पे एंट्री ली है जो कि यहाँ पे जून जुलाई अगस्त के टाइम पे, तो आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे आएगा, देखिए ये बॉटम पॉइंट। ये छोटी छोटी चीजें जरूर है। तो Umang Dairies ने आपको कई सारी चीजें यहाँ पे सिखाई समझाई। मैं डेली टाइम फ्रेम पे आपको लेकर जाऊंगा, आप रिलेट करना। डेली टाइम फ्रेम पे अर्ली साइकिल जो पिछले साल चल रही थी जून जुलाई के टाइम पे, तो आ, ये देखिए डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं, जून जुलाई के टाइम पे जब साइकिल स्टार्ट हो रही थी ये लेवल था। तो अब आप समझ सकते हो कि कारण क्या था जब हम जुलाई अगस्त में इसकी चर्चा कर रहे थे और उसके चर्चा का कारण ये लेवल था। देखिए इसका ये प्राइस जोन, ये एकदम रैली किया, ये जोन देखिए। फिर एक जब पुल बैक आया था सितंबर में कि 200 एस एम ए डेली के आसपास जाके सपोर्ट लेगा, तो ये देखिए सितंबर का टाइम फ्रेम। अब ये छोटी छोटी चीज़ें जरूर है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, तो इनका जरूर ध्यान रखें। एक और स्टॉक की चर्चा करेंगे आज की डेट में, कुछ इसमें भी समझेंगे वीकली टाइम फ्रेम में। देखिए हम रिवर्सल्स के बारे में आपको बात करते हैं, मोमेंटम के बारे में बात करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक छोटा सा स्टॉक बहुत ही, जिसके हम अभी फंडामेंटल को साइड रखें, इसके इसके थ्रू प्राइस सेक्शन समझने की कोशिश करते हैं। इसका नाम क्या है, Kanchi Karpooram. आप इसको देखना, अब Kanchi Karpooram को आप देखोगे तो ये क्या दिखा रहा है, देखिए वन पॉइंट टू पॉइंट आपको ये दिखा रहा होगा डबल डाइवर्जेंस। मैं डबल डाइवर्जेंस क्यों कह रहा हूं, अब ध्यान देना। Weekly time frame one point two point, one point two point एक डाइवर्जेंस। अब इसको देखिए थर्ड को, और equal lows M formation, W formation और डबल डाइवर्जेंस। अब ये डबल डाइवर्जेंस दिखा रहा है कि नहीं है। Kanchi Karpooram क्या दिखा रहा है आपको, डबल डाइवर्जेंस, और कंसोलिडेशन दिखा रहा है कहां पे, यहाँ पे। अब इस स्टॉक को ध्यान दीजिए, अब इस स्टॉक का पोटेंशियल देखते हैं, रिस्क देखते हैं, और मोमेंटम जस्ट अभी आ ही रहा है। तो ये स्टॉक जैसे 512 का है, अब इसका रिस्क समझते हैं सबसे पहले। मान लो मैं 512 पे एंट्री ले रहा हूँ, या मैं कहूँगा 530 पे एंट्री ले रहा हूँ, मुझे दिख रहा है कि भाई ये मेरा डीप रिस्क है, बहुत बड़ा रिस्क है, है कि नहीं है। तो immediate risk last swing low ये आ जाएगी आपकी। अब यहाँ पे अगर मैं दिख रहा है यार ये पोटेंशियल, ये इसका पोटेंशियल आपको देखने को मिल रहा है। क्यों जा रहा है? सबसे पहले कभी भी किसी स्टॉक में एंट्री लेना है तो आपके पास एक, एक उसके पीछे कहानी होनी चाहिए यार, why you are entering in the stock. Tips या रिकमेंडेशन पे कभी भरोसा नहीं करना, आपके पास एक लॉजिक होना चाहिए। अगर मैं स्टॉक में 500 पे एंट्री ले रहा हूं तो मेरा रिस्क कितना है, मैं क्यों एंट्री ले रहा हूं, ये कोई आपको बताएगा नहीं, आपके अंदर से आनी चाहिए कि लर्निंग के बेसिस पे कि why I am taking the entry. अगर ये चीजें क्लियर है तो आपको फिर आगे डर नहीं लगेगा। दूसरा, डर को भगाने का एक और तरीका है, पोजीशन साइज को कम कर लो। जब तक आपके अंदर डर है तब तक पोजीशन साइज को कम करके रखो रिस्क के बेसिस पे। और जैसे अगर थोड़ा सा धीरे धीरे करके फिर आगे जैसे जैसे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आप देखोगे, आप प्रैक्टिस करोगे, आप एग्जीक्यूशन करोगे तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, एक टाइम आएगा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, तब जाके आप थोड़ा सा रिस्क टेकिंग कंडीशन में आ सकते हो कि हाँ थोड़ा और जो है उसको, ऑल्दो फिर भी मैं ये कहूँगा कि हमेशा रिस्क को मैनेज करके चलना है, बट जब तक कॉन्फिडेंस है ही नहीं तब तक पोजीशन के साइज को बहुत ही कम रखना है और अपने लॉस को बहुत ही कम रखना है। इवन मैं आपको कहूँगा कि आप यहाँ पे 200 पॉइंट का भी लॉस ले रहे हो ना, तब भी आपको दिख रहा है आप 2000 का लॉस कर सकते हो। 10 शेयर के साथ आगे बढ़ना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि नहीं। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है और बड़े टाइम फ्रेम में थोड़ा रिलायबिलिटी होती है, समझे रिलायबिलिटी होती है। आप इंटरडे तो कर नहीं रहे इसमें, और सिचुएशन को समझिए। आप देखिए डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं, Kanchi Karpooram को देखिए साइकिल स्टार्टेड है। हम क्यों आए यहाँ पे? क्योंकि साइकिल स्टार्टेड है, जस्ट एक मूव भी अभी इसने स्टार्ट किया है, साइकिल स्टार्टेड है, पॉजिटिव साइकिल में आए। अब जैसा हमने कहा ये आपका डीप स्टॉप लॉस इससे नीचे और इमीडिएट स्टॉप लॉस यहाँ जाएगा टू हंड्रेड एस एम ए के जस्ट नीचे। तो ये छोटी छोटी, तो ये हंड्रेड पॉइंट का रिस्क आपको देखने को मिल रहा है। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको सीखने को बहुत कुछ मिलता होगा इन वीडियोज के माध्यम से। थोड़ा शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए, और मैं आपको यही कहूंगा कि रिस्क मैनेजमेंट की अवेयरनेस ना स्प्रेड करते रहें। मार्केट में देखिए dynamic nature of market. आपको कभी भागता हुआ दिखेगा, कभी गिरता हुआ दिखेगा। आपको अपने प्लान के ऊपर काम करना है, जो आपने प्लान क्रिएट किया उसको फॉलो करना है और उस प्लान में रिस्क मैनेजमेंट को टॉप प्रायोरिटी देनी है। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, and thank you, thank you for watching the video.